जय हिंद। आज के इस क्लास में हम लोग कवर करेंगे BA third year six semester exam 2024-25 home science यानी Grihvigyan का पेपर वन है और यूनिट भी आपका वन रहेगा, ठीक है। 6th semester grihvigyan है, ठीक है, पेपर वन यूनिट वन। अच्छा, इसमें पेपर का नाम क्या रहेगा जो आपके एडमिट कार्ड पर लिख कर आता है दोस्तों, इसमें आपका नाम रहेगा Dietics and Theropeutic Nutrition, ठीक है। ये आपके एडमिट कार्ड पर लिखा मिलता है, पेपर वन है आपका, ठीक है। आहार शास्त्र और चिकित्सीय पोषण, हालांकि हिंदी में लिखा नहीं रहता आपके एडमिट कार्ड पर, इंग्लिश में ही लिखा रहता है, ठीक है। चलिए, ये आपका पेपर का नाम है साथियों और यूनिट वन है। देखिए, इसमें सब्जेक्टिव प्लस ऑब्जेक्टिव दोनों टाइप क्वेश्चन आंसर मिलेंगे आपको, ठीक है। यूनिट वन से आने वाले objective plus subjective most important question answer with notes, ठीक है। देखिए, नोट्स मत मिस करिएगा, नोट्स मोस्ट इंपॉर्टेंट होते हैं, नोट्स से कई सारे प्रश्न आपके एग्जाम में आएंगे, ठीक है। आप किस कॉलेज से हैं कमेंट जरूर करिएगा, क्योंकि देखिए आपका जो सब्जेक्ट होता है और सिलेबस जो होता है वो सारे कॉलेज में सेम रहता है, लेकिन आपका जो परीक्षा पैटर्न रहता है वो कॉलेज का अलग-अलग होता है, ठीक है। किसी कॉलेज में सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस होंगे, किसी में ऑब्जेक्टिव टाइप, ठीक है। किसी में दोनों, अ, पेपर कराए जाते हैं, सब्जेक्टिव प्लस ऑब्जेक्टिव थोड़ा-थोड़ा करके, ठीक है। पचास प्रश्न पूछा जाएगा, उसमें आपके तीन चार प्रश्न देते हैं लिखने के लिए, इस तरह से, ठीक है। तो आप लोग कमेंट करिएगा कि किस कॉलेज से आप हैं, ठीक है, बिलोंग करते हैं, उसी के अकॉर्डिंग तैयारी कराई जाएगी, ठीक है। चलिए, बहुत ध्यानपूर्वक देखिएगा। इसमें पहला प्रश्न आपका पूछा है, केंद्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो यह मैसूर में स्थित है, ठीक है सर, मैसूर में स्थित है। अच्छा, आप लोग बताइए कि मैसूर कहाँ स्थित है? लगभग लगभग पचास परसेंट जो स्टूडेंट हैं वो जानते ही नहीं होंगे मैसूर कहाँ स्थित है। अगर मैसूर ना दे करके ऑप्शन में कुछ और दे दिया तब आपका उत्तर गलत हो जाएगा, तो मैं आपका उत्तर गलत नहीं होने दूंगा, ध्यानपूर्वक देखिए, ठीक है। केंद्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी अनुसंधान संस्थान मैसूर में है। मैसूर कहाँ है? कर्नाटका में, ध्यान दीजिएगा। यहाँ देखिए आपका फुल फॉर्म भी पूछेगा, ठीक है। केंद्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी अनुसंधान का फुल फॉर्म पूछा, पूछता है, ठीक है। C F T R I, ठीक है, इसका पूछता है फुल फॉर्म बताइए, तो central food technological research institute इसका फुल फॉर्म होता है, ठीक है। और यह कर्नाटक के मैसूर में स्थित है, याद रखिए। कभी मैसूर ना दे करके कर्नाटक दे देता है ऑप्शन में, तो याद रखिएगा दोनों आप, ठीक है। केंद्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी अनुसंधान कर्नाटक के मैसूर में स्थित है, ठीक है, याद हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। यह वैज्ञानिक और प्रौद्योगिकी अनुसंधान परिषद सी एस आई आर के तत्वावधान में स्थापित किए गए चालीस राष्ट्रीय अनुसंधान प्रयोगशालाओं में एक है, ठीक है। याद रखिएगा, आपके एग्जाम में पूछता है C F T R I यानी दोस्तों central food technological research institute यानी खाद्य केंद्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी अनुसंधान संस्थान की स्थापना कब हुई थी, ठीक है। आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी पूछता है और आपके सेमेस्टर में भी पूछेगा तो याद रखिएगा 21 अक्टूबर 1950 को केंद्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी अनुसंधान संस्थान की स्थापना हुई थी, ठीक है। इसका फुल फॉर्म भी याद रखेंगे। देखिए और ये नोट कर लीजिएगा आप लोग, ठीक है, कॉपी पेन से उठा लीजिए और इसे नोट करना स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है। और देखिए इसका PDF भी आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो PDF कहाँ से मिलेगा सर? Telegram Group का लिंक दिया गया डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ठीक है, वहाँ से टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए। वीडियो के ठीक नीचे आपको PDF मिलेगा, वहाँ से आप डाउनलोड करके यहाँ से पढ़ सकते हैं, रिवीजन भी आपका हो जाएगा, ठीक है। दूसरा प्रश्न आपका इसमें पूछा है, सामान्य आहार को पर्याप्त पौष्टिक आहार बनाने के लिए साधारण परिवर्तन किए जाते हैं। कैसे परिवर्तन किए जाते हैं? आहार में मसालेदार मांस मछली का प्रयोग करके या फिर क्रीम रहित दूध का उपयोग करके, बताइए। तो या फिर दोनों सही हैं। तो इसमें साथियों आपका ये दोनों सही नहीं है, ठीक है। आहार में मसालेदार मांस मछली का प्रयोग करके सामान्य आहार को पर्याप्त पौष्टिक आहार बनाया जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, तीसरा प्रश्न आपका देखते हैं क्या है। निम्न कथनों पर विचार कीजिए, ठीक है। बताइए, टाइफाइड रोगियों के लिए अधिक प्रोटीन और कैलोरी युक्त भोजन देना लाभदायक है या फिर पीलिया से पीड़ित व्यक्ति को दोस्तों अधिक प्रोटीन कैलोरी युक्त भोजन देना लाभदायक है, बताइए। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, ठीक है। टाइफाइड रोगियों के लिए अधिक प्रोटीन और कैलोरी युक्त भोजन देना लाभदायक होता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। चलिए प्रश्न नंबर चार देखेंगे आपका क्या है। निम्न कथनों पर विचार कीजिए, बताइए। पेचिस वे, वेसी, सॉरी पेचिस वेसिलरी और अमीबिक पेचिस दो प्रकार की होती हैं, बिल्कुल सही है। वे, वेसिलरी पेचिस बीमारी में व्यक्ति के मल में खून की धारा शुरू हो जाता है, बताइए इनमें से कौन सा सही है? तो यहाँ दोनों सही हैं आपके, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर पाँच देखेंगे आपका क्या है। निम्न कथनों पर विचार कीजिए। टाइफाइड संदूषित भोजन से फैलने वाली बीमारी है, क्या यह सही है? बिल्कुल सही है। पेचिश महामारी के रूप में जगह ले लेता है, नहीं ये नहीं सही है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए आपका सही है। टाइफाइड संदूषित भोजन से फैलने वाली बीमारी है। देखिए बिल्कुल इसी तरह से प्रश्न पूछा जाएगा, ठीक है। चलिए आपके ये लास्ट ईयर है, देखिए इसमें कुछ मैंने नोट्स लिखे हैं, लास्ट ईयर है, थर्ड ईयर है, याद रखिए इसमें टफ क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, ठीक है। दूषित भोजन से होने वाली बीमारियां कौन कौन सी होती हैं? टाइफाइड, खाद्य विषाक्तता, कुपोषण भी हो जाता है, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर छः देखेंगे आपका क्या है। विटामिन सी का रासायनिक नाम है, बताइए विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या होता है? तो विटामिन सी का रासायनिक नाम होता है एस्कॉर्बिक एसिड, ठीक है। ये मैंने अलग से लिखा है, ये क्या है सर? ये इसका रासायनिक सूत्र है। आपके एग्जाम में पूछा जाएगा कि विटामिन सी का रासायनिक नाम तो आप जानते हैं एस्कॉर्बिक एसिड, इसे भी आप लिख लीजिए कि विटामिन सी का जो रासायनिक सूत्र होता है सी सिक्स, ठीक है, सी सिक्स एच एट और ऑक्सीजन सिक्स, ठीक है, सी सिक्स एच एट और ओ सिक्स होता है। ये इसका विटामिन सी का रासायनिक सूत्र है, ठीक है।
चलिए आगे बढ़ते हैं। इसमें नोट्स को सभी, इसमें जितने भी नोट्स दिए गए हैं याद रखिए सभी को नोट कर लीजिएगा आप, ठीक है, या तो PDF डाउनलोड कर लीजिएगा Telegram Group से। इसमें नोट्स दिया गया है विटामिनों के रासायनिक नाम, ठीक है। विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है? रेटिनॉल। इसका रासायनिक सूत्र क्या होता है? C twenty H thirty oxygen यानी ओ, ठीक है। मैं लिख देता हूँ यहाँ पर, लिख लीजिए आप, सी ट्वेंटी है, एच थर्टी है और ऑक्सीजन है, ठीक है। चलिए विटामिन बी का रासायनिक नाम क्या होता है? थायमिन। याद रखिए, देखिए विटामिन बी और विटामिन बी वन दोनों एक ही होते हैं, ठीक है। विटामिन बी और विटामिन बी वन दोनों एक ही होते हैं, इस पॉइंट को याद रखिएगा। तो विटामिन बी वन का रासायनिक नाम होता है थायमिन और इसका रासायनिक सूत्र क्या होता है? C twelve H eighteen N four, ठीक है। सी एल यानी क्लोरीन आपका कितना है? क्लोरीन आपका दो है, ठीक है। ऑक्सीजन कितना है? ऑक्सीजन आपका पाँच है, ठीक है। सी ट्वेल्व एच एटीन, ठीक है, एन फोर सी एल यानी क्लोरीन टू है, आपका ऑक्सीजन कितना है? पाँच है, ठीक है। ये आपका थायमिन यानी दोस्तों विटामिन बी का रासायनिक सूत्र होता है, यानी विटामिन बी वन का रासायनिक सूत्र होता है, आपके एग्जाम में पूछा जाएगा, ठीक है। चलिए इसे भी ध्यान रखिएगा। विटामिन बी टू का रासायनिक नाम क्या है? राइबोफ्लेविन। विटामिन बी थ्री का रासायनिक नाम क्या है? पैंटोथेनिक एसिड बोलते हैं, ठीक है। चलिए विटामिन बी फाइव का रासायनिक नाम क्या है भैया? नियासिन या फिर निकोटिमाइड बोलते हैं। विटामिन बी सिक्स का रासायनिक नाम क्या है? पायरिडॉक्सिन। विटामिन बी सेवन का रासायनिक नाम क्या है? बायोटीन। विटामिन बी नाइन का रासायनिक नाम क्या है? फोलेट या फोलिक एसिड। अच्छा, इस पे जो आ, ये जो मैं प्रश्न पढ़ा रहा हूँ इस पर दोस्तों आपके कई सारे प्रश्न पूछे जाएंगे, याद रखिएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट ये जो प्रश्न है इससे कई सारे प्रश्न आएंगे, ठीक है। इसी पर आधारित यूनिट वन आपका इसी पर आधारित है। अच्छा, इस पे मैंने काफ़ी विस्तार पूर्वक एक और क्लास कराया था, फूड न्यूट्रिशन एंड हाइजीन जब मैं पढ़ा रहा था, ठीक है, को करिकुलर कोर्स का आपका एग्जाम होता है, उसमें साथियों मैंने बहुत अच्छी तरीके से इसको समझाया, ठीक है, एक्सप्लेन करके कि इसका खोज कब हुआ था, ठीक है, विटामिन बी फाइव का खोज कब हुआ था, किस सन में हुआ था, तो अभी आपको पता नहीं है, इस क्लास में तो मैं बता नहीं सकता, क्लास लंबा हो जाएगा, ठीक है। तो मैं उस क्लास का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स कितने लोग नहीं जानते हैं, देखिए क्या होता है, जहाँ पर आपका डिस्क्रिप्शन वगैरह लिखा जाता है, ठीक है, कमेंट के ठीक ऊपर डिस्क्रिप्शन बॉक्स होता है, ठीक है, वहाँ पर क्लिक करेंगे तो उसी में मैं लिंक दे दूंगा उस क्लास का, वहाँ से आप उस क्लास को अटेंड कर लीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्लास है वो, ठीक है। चलिए इसमें और भी है, इसमें और है क्या है, ध्यान दीजिएगा। देखिए आपके एग्जाम में पूछेगा कि विटामिन डी का रासायनिक नाम क्या है, तो विटामिन डी का रासायनिक नाम कैल्सीफेरॉल होता है और इसका जो रासायनिक सूत्र होता है सी सत्ताईस एच चौवालीस ओ होता है। क्या होता है? सी आपका ट्वेंटी सेवन है, ठीक है, मैं फिर से लिखता हूँ, जो सी है आपका, ठीक है, यानी सी मतलब कार्बन, ठीक है, सी आपका ट्वेंटी सेवन है, एच मतलब हाइड्रोजन आपका चौवालीस है और ऑक्सीजन आपका सिंगल है, ठीक है। चलिए याद रखिएगा C twenty seven H twenty forty four और ऑक्सीजन आपका सिंगल है, ठीक है। चलिए विटामिन ई का रासायनिक नाम क्या है? टोकोफेरॉल। इसका रासायनिक सूत्र क्या होता है? सी ट्वेंटी नाइन यानी कार्बन उनतीस, एच यानी हाइड्रोजन पचास और ऑक्सीजन दो रहेगा आपका इसमें, ठीक है। विटामिन ई का रासायनिक नाम क्या है? होता भी है, इसमें कार्बन उनतीस होता है आपका, हाइड्रोजन आपका पचास होता है और इसमें ऑक्सीजन की जो मात्रा होती है दो होती है, ठीक है। ये विटामिन ई का रासायनिक सूत्र है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा, इसमें सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन नहीं है, कैसे नहीं है? देखिए जो आपका मैं नोट्स पढ़ा रहा हूँ साथियों, इसमें आपका सब्जेक्टिव प्लस ऑब्जेक्टिव दोनों हो जाएंगे, ठीक है। लिखने के लिए आएगा कि विटामिन पर पचास शब्द लिखिए, उसमें आपको नंबर मिलते हैं, ठीक है। दो दो नंबर के आते हैं या फिर लघु उत्तरी दीर्घ उत्तरी प्रश्न आते हैं, तो आप लिख सकते हैं। जब आप पढ़े रहेंगे तो आराम से लिख लेंगे, ठीक है। चलिए सातवां प्रश्न है आपका, मछलियों के यकृत के तेल में किसकी प्रचुरता होती है? तो बताइए, मछलियों के जो यकृत होते हैं उसमें साथियों आपके सबसे ज़्यादा विटामिन डी होता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। चलिए आगे बढ़ते हैं इसमें। अच्छा, मैं नोट्स पढ़ा रहा हूँ, ध्यान से पढ़िएगा इसको। मछलियों के यकृत के तेल में ओमेगा थ्री, विटामिन ए और विटामिन डी प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। मछलियों के यकृत के तेल में विटामिन ए और डी की मात्रा ज़्यादा होती है, ठीक है, इसलिए ये विटामिन के अच्छे स्रोत हैं। मछलियों के तेल में omega three fatty acid, E P A और डी एच ए भी होते हैं, ठीक है, जो शरीर के सूजन को कम करते हैं। अच्छा, उसमें आपका दिया नहीं है, ये जो मैंने यहाँ पर बताया आपको ओमेगा थ्री और विटामिन ए आपका दिया नहीं है ऑप्शन में, ठीक है। देखिए आपके ऑप्शन में या तो विटामिन डी देता है, हालांकि इसमें 99% परसेंट विटामिन डी देता है, ठीक है। विटामिन ए बहुत कम देता है और ओमेगा थ्री तो लगभग लगभग एक परसेंट देता है, जीरो पॉइंट एक परसेंट, ठीक है। तो मैंने तीनों आपको बता दिया है, उम्मीद है अब आपका उत्तर गलत नहीं होगा, ठीक है। मछलियों के जो यकृत होते हैं उसमें सबसे ज़्यादा विटामिन, पहले विटामिन डी पाया जाता है, विटामिन ए और ओमेगा थ्री, ठीक है। तीनों उम्मीद है आपको याद हो गया होगा। आगे बढ़ते हैं, आठवां प्रश्न देखते हैं आपका क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन जल में घुलनशील है? जो जल में घुलनशील होते हैं साथियों, बी और सी, ये दोनों जल में घुलनशील होते हैं, ठीक है। विटामिन सी आपका जल में घुलनशील होते हैं, विटामिन ए, डी, ई और के ये वसा में घुलनशील होते हैं, ठीक है। इससे हंड्रेड परसेंट ये प्रश्न आएगा, गारंटी है, ठीक है। इससे प्रश्न पूछा जाएगा आपका कि जल में घुलनशील विटामिन कौन सा है और वसा में घुलनशील विटामिन कौन सा है, ठीक है। नोट्स को ध्यान से पढ़ लीजिएगा। विटामिन बी कॉम्प्लेक्स, देखिए विटामिन बी को बी कॉम्प्लेक्स भी बोलते हैं, ठीक है। विटामिन सी और विटामिन एच।
जल में घुलनशील विटामिन है। देखिए कभी कभी क्या होता है, विटामिन एच ऑप्शन में देता है, इसलिए मैंने लिखा है, ठीक है, इससे आपका उत्तर गलत नहीं होगा, ठीक है। देखिए वहीं विटामिन ए, डी, ई और के वसा में घुलनशील विटामिन होते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर नौ देखते हैं आपका क्या है। प्रश्न नंबर नौ है साथियों, मानव शरीर में रक्त का थक्का किस विटामिन से बनता है? तो विटामिन के की वजह से मानव शरीर में रक्त का थक्का जमता है, ठीक है। चलिए इसमें मैं नोट्स बता रहा हूँ, ध्यान से पढ़िएगा नोट्स को। मानव शरीर में रक्त का थक्का बनने के लिए विटामिन के जरूरी होता है। यह वसा में घुलनशील विटामिन है, ठीक है। विटामिन के क्या है भैया? ए, डी, ई, के मैंने बताया है, वसा में घुलनशील होते हैं, ठीक है। शरीर में विटामिन के का स्तर संतुलित होना जरूरी है, ठीक है। इसमें थ्रोम्बिन नाम, सॉरी, थ्रोम्बिन नामक एक प्रोटीन होता है जो खून में थक्का नहीं बनने देता है, ठीक है। यह विटामिन रक्त में कैल्शियम का स्तर नियंत्रित करता है, जिससे हड्डियां मजबूत होती हैं, ठीक है साथियों। उम्मीद है आपको समझ में आ रहा होगा। चलिए प्रश्न नंबर दस आपका पूछा दोस्तों, विटामिन ई विशेषतः किसके लिए महत्वपूर्ण है? तो विटामिन ई जो होता है लिंग ग्रंथियों की सामान्य क्रिया के लिए महत्वपूर्ण होता है। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है आपका। अगला प्रश्न देखेंगे, इसमें ग्यारह नंबर क्या है, निम्नलिखित में से विटामिन कौन सा है? फॉलिक अम्ल या साइट्रिक अम्ल या फिर दोनों। तो जो इनमें से विटामिन है फॉलिक अम्ल है, ठीक है। फॉलिक एसिड जो होता है आपका विटामिन होता है। ग्यारह का ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर बारह देखेंगे क्या है आपका, विटामिन ई का महत्वपूर्ण स्रोत निम्नलिखित में से कौन सा है, ठीक है, कौन से है? गेहूं अंकुर का तेल, ताड़ का तेल, सेब या फिर अंगूर। तो विटामिन ई का, ठीक है, याद रखिएगा, विटामिन ई का जो इनमें से सबसे महत्वपूर्ण है वो गेहूं अंकुर का तेल होता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है आपका। अगला प्रश्न देखेंगे आपका क्या है, तेरह नंबर प्रश्न। प्रश्न नंबर तेरह है, निम्नलिखित में से कौन विटामिन ए का सर्वोत्तम स्रोत है? तो गाजर क्या है, गाजर आपका विटामिन ए का सबसे सर्वोत्तम स्रोत होता है। उसके बाद क्या है, आम है, ठीक है, फिर पपीता है आपका, ठीक है, इसे भी याद रखिएगा। गाजर कभी-कभी आपके ऑप्शन में नहीं देता है, आम देगा या फिर पपीता देता है, तो तीनों याद रखिएगा, ठीक है। चलिए चौदह नंबर प्रश्न देखेंगे आपका क्या है, किसने भरपूर लौह तत्व पाया जाता है? किसने रही रहेगा, किसमें होगा आपका यहाँ पर, ठीक है, किसमें भरपूर लौह तत्व पाया जाता है साथियों बताइए। तो इन चारों ऑप्शन में सबसे बेस्ट आपका हरी सब्जियां हैं, ठीक है, हरी सब्जियों में आपका भरपूर लौह तत्व पाया जाता है। चौदह का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका।
चलिए प्रश्न नंबर पंद्रह देखेंगे आपका क्या है, निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति के कारण दूध में मिठास आ जाती है? बताइए, लैक्टोज के कारण, सुक्रोज के, माल्टोज के या फिर शर्करा के कारण। तो इसमें जो होता है दूध में जो मिठास आती है साथियों, यह लैक्टोज के कारण आता है। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है आपका। अगला प्रश्न देखेंगे क्या है, सोलह नंबर, पालक के पत्तों में किसकी मात्रा सबसे अधिक होती है? आयरन की मात्रा यानी लोहे की मात्रा अधिक होती है पालक के पत्तों में, ठीक है। चलिए सत्रह नंबर प्रश्न देखेंगे क्या है, मनुष्य लोहा किससे प्राप्त करता है? तो लोहा पालक से प्राप्त करता है, पालक में सर्वाधिक मात्रा में आयरन पाया जाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है आपका। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे, अठारह नंबर प्रश्न क्या है आपका, निम्न में से कौन आयोडीन का सर्वोत्तम स्रोत है? यानी नमक का सर्वोत्तम स्रोत कौन सा है? तो शैवाल क्या है, नमक का सर्वोत्तम स्रोत है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे क्या है, प्रश्न नंबर उन्नीस है आपका, निम्न में से किसमें प्रोटीन नहीं पाया जाता है? प्रोटीन चावल में, दाल में या फिर दोनों में पाया जाता है। तो दाल में प्रोटीन पाया जाता है, चावल में कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है आपका, प्रोटीन चावल में नहीं पाया जाता है, कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है। प्रश्न नंबर बीस है, दांत में निम्नलिखित में से क्या होता है? कार्बोहाइड्रेट, कैल्शियम, वसा या सभी। तो दांत में कैल्शियम होता है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। अगला प्रश्न देखेंगे इक्कीस नंबर क्या है, सागरीय खरपतवार यानी जो समुद्र में खरपतवार होते हैं वह किसके लिए महत्वपूर्ण होते हैं? आयोडीन यानी नमक के लिए, आयरन यानी लोहे के लिए, विटामिन के लिए या फिर मछलियों के लिए, ठीक है, मछलियों के लिए। तो यह आयोडीन नमक के लिए होते हैं, ठीक है। जो सागर में खरपतवार होते हैं वह नमक के लिए महत्वपूर्ण होते हैं यानी आयोडीन के लिए, ठीक है। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आपका ट्वेंटी वन का। अगला प्रश्न देखेंगे क्या है, ट्वेंटी टू नंबर, बाईस नंबर है आपका, मानव शरीर में ऊतकों का निर्माण किससे होता है? तो मानव शरीर में ऊतकों का निर्माण प्रोटीन से होता है। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है आपका। अगला प्रश्न देखेंगे क्या है, तेईस नंबर प्रश्न है आपका, प्रोटीन को निम्न में से क्या माना जाता है? शरीर का निर्माण करने वाला, स्थूल वर्धक या फिर दोनों माना जाता है। तो प्रोटीन को साथियों आपका जो माना जाता है शरीर का निर्माण करने वाला माना जाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर चौबीस आपका, निम्न में से कौन सर्वाधिक ऊर्जा प्रदान करता है? तो सबसे ज़्यादा ऊर्जा बताइए कौन प्रदान करता है, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन या फिर वसा? तो सबसे ज़्यादा ऊर्जा कार्बोहाइड्रेट प्रदान करता है, ठीक है। इसे क्विक ऊर्जा बोलते हैं, ठीक है, क्विक ऊर्जा बोलते हैं इसे कार्बोहाइड्रेट को। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे, क्विक एनर्जी बोला जाता है यानी जल्द से जल्दी ऊर्जा किससे मिलता है? कार्बोहाइड्रेट से। एथलीट को किससे जल्दी और ज़्यादा ऊर्जा मिलती है? देखिए यहाँ पर प्रश्न भी पूछ दिया है, तो कार्बोहाइड्रेट से जो, ठीक है, एथलीट को जल्दी और ज़्यादा ऊर्जा मिलती है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका।
चलिए प्रश्न नंबर छब्बीस देखेंगे आपका क्या है, जिसमें मैं थोड़ा चेंज करूंगा, ठीक है। आप लोग दो तीन सेकेंड का मुझे समय दे दीजिए, बस हो गया। चलिए, निम्न में से कौन सी शर्करा तत्काल ऊर्जा प्रदान करती है? माल्टोज, ग्लूकोज, वसा, बताइए कौन सी जो शर्करा है यानी तत्काल ऊर्जा प्रदान करती है, तुरंत ऊर्जा कौन प्रदान करेगा भैया? तो जो ग्लूकोज होता है वह आपका तत्काल ऊर्जा प्रदान करता है, ठीक है। प्रश्न नंबर सेवेंटी टू देखेंगे, सॉरी ट्वेंटी सेवन है, ठीक है, सॉरी। निम्न में से कौन सी प्रोटीन दूध में पाई जाती है? तो प्रोटीन जो है केसीन, ठीक है, दूध में केसीन नाम की प्रोटीन पाई जाती है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। अच्छा, दूध में केवल केसीन नाम की प्रोटीन ही नहीं पाई जाती है, और भी पाई जाती है, मैं दोनों आपको बता देता हूँ। देखिए, दूध में केसीन और वे दो तरह के प्रोटीन होते हैं। दूध में मौजूद प्रोटीन का 80% हिस्सा जो होता है केसीन होता है और 20% जो हिस्सा होता है वो वे होता है, ठीक है, वे। देखिए कभी-कभी क्या होगा, आपके एग्जाम में केसीन नहीं देगा तो वे देता है, ठीक है, इसलिए मैंने दोनों आपको बता दिया है। हालांकि 80% जो होता है केसीन पाया जाता है, ठीक है, इसीलिए केसीन ज़्यादातर ऑप्शन में देता है, अगर नहीं देगा तो वे देगा, ठीक है। तो मैंने दोनों बता दिया है, उम्मीद है आपका प्रश्न गलत नहीं होगा। ऐसा जो प्रश्न होता है वो कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछता है, ठीक है। चलिए 28 नंबर प्रश्न है, ये थर्ड ईयर है, थर्ड ईयर में भी पूछ सकता है क्योंकि लास्ट ईयर आपका ना। चलिए 28 नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से किससे प्रोटीन सर्वाधिक पाया जाता है? तो सर्वाधिक प्रोटीन साथियों सोयाबीन से पाया जाता है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। चलिए इसमें अगला प्रश्न देखेंगे आपका क्या है, मैंने 28 नंबर पढ़ाया आपको, निम्नलिखित में से किससे प्रोटीन सर्वाधिक पाया जाता है? सोयाबीन से, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे आपका क्या है, प्रश्न नंबर 29 है, निम्न में से किससे ऊर्जा प्राप्त नहीं होती है? देखिए यहाँ निगेटिव प्रश्न पूछा है, ठीक है। विटामिन, वसा, कार्बोहाइड्रेट, क्या इनमें से किससे ऊर्जा प्राप्त नहीं होती है? तो कार्बोहाइड्रेट से भी हमें ऊर्जा मिलती है, कुछ मात्रा में हमें वसा से भी ऊर्जा मिलती है, विटामिन से हमारे शरीर का निर्माण होता है, ठीक है, सॉरी जो प्रोटीन होता है हमारे शरीर का निर्माण होता है, विटामिन हमारे शरीर की रक्षा करते हैं, ठीक है, वो क्या होता है, इम्यूनिटी सिस्टम को बढ़ाते हैं विटामिन्स, ठीक है। चलिए एक तरह से ये शरीर प्रोग्रेस करने के हिसाब से आते हैं, ठीक है, जो विटामिन्स होते हैं। तो इसमें आपका विटामिन करेक्ट है आपका, ठीक है। ऊर्जा आपका विटामिन से प्राप्त नहीं होता है, वसा से भी कुछ मात्रा में होता है, कार्बोहाइड्रेट से ज़्यादा होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आपका तीस नंबर प्रश्न देखेंगे क्या है।
एंजाइम मूल रूप से क्या है बताइए, एंजाइम क्या है? तो एंजाइम आपके प्रोटीन होते हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है आपका तीस का। इसमें मैं कुछ नोट्स पढ़ा रहा हूँ, ध्यान दीजिएगा। एंजाइम मूल रूप से प्रोटीन होते हैं, ये उच्च आणविक भार वाले यौगिक होते हैं। ये मुख्य रूप से पेप्टाइड आबंध द्वारा एक साथ जुड़े एमिनो अम्ल की श्रृंखलाओं से निर्मित होते हैं, ठीक है। ये नाइट्रोजन युक्त जटिल कार्बनिक पदार्थ होते हैं। चलिए प्रश्न नंबर इकतीस देखेंगे आपका क्या है, छिली हुई सब्जियों को धोने से कौन सा विटामिन निकल जाता है? हंड्रेड परसेंट ये प्रश्न आएगा आपके एग्जाम में, ठीक है। तो याद रखेंगे साथियों, विटामिन सी आपका छिली हुई सब्जियों से निकल जाता है, ठीक है। जब आप सब्जियां छील देते हैं, छील करके धोते हैं तो विटामिन सी आपके निकल जाते हैं, ठीक है। चलिए, इसीलिए सब्जियों को पहले धुल लेना चाहिए तब काटना चाहिए। बत्तीस नंबर प्रश्न आपका, डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन के द्वारा कितने वर्ग के खाद्य वर्ग की अनुशंसा की गई है? तो ग्यारह खाद्य वर्ग की श्रृंखला की, सॉरी ग्यारह खाद्य वर्ग की जो खाद्य श्रृंखला है उनके द्वारा स्वामीनाथन के द्वारा दिया गया है, ठीक है। याद रखेंगे, मोस्ट इम्पोर्टेंट ये प्रश्न होने वाला है आपका, आएगा आपका लेख लिखने के लिए स्वामीनाथन जी पर, ठीक है, पच-, पचास शब्दों में। तो याद रखिएगा, स्वामीनाथन को उन्नीस सौ सतासी में कृषि के क्षेत्र में सर्वोच्च सम्मान में से एक प्रथम खाद्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। इसके अलावा उन्हें पद्मश्री, पद्म भूषण, पद्म विभूषण, शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार, रेमन मैग्सेसे पुरस्कार और अल्बर्ट आइंस्टीन विश्व विज्ञान पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है, ठीक है, सभी को याद रखिएगा। चलिए ये भी याद रखिएगा, कृषि वैज्ञानिक डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन ने चावल, गेहूं, चना, मक्का जैसी खाद्य फसलों को उत्पादन बढ़ाने के लिए काम किया था, ठीक है। उन्होंने 1960 के दशक में अकाल के दौरान धान, गेहूं की ज़्यादा पैदावार देने वाली किस्मों को विकसित करने और किसानों तक पहुंचाने का काम किया, ठीक है, बहुत ही अच्छा काम किया था इन्होंने। 1988 में उन्होंने M S Swaminathan research foundation M S S R F, इसका फुल फॉर्म पूछता है, याद रखिएगा, ठीक है, M S Swaminathan research foundation, ठीक है, M S S R F की स्थापना की, कब की थी? 1988 में। यह संस्था गरीब महिला और प्रकृति समर्थक दृष्टिकोण के साथ काम करती है। चलिए प्रश्न नंबर 33 देखेंगे, शरीर की आंतरिक क्रियाओं को नियंत्रित करने वाला पदार्थ है। तो आंतरिक क्रियाओं को नियंत्रित करने वाला पदार्थ विटामिन होता है। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है आपका तैंतीस का।
प्रश्न नंबर थर्टी फोर देखेंगे क्या है, आहार आयोजन सिद्धांत में निम्नलिखित में से कौन अनुपयोगी है? तो मधुर भोजन, घर की बनावट या मिलावट। तो घर की जो बनावट होती है, ठीक है, आहार आयोजन सिद्धांत के जो लिए ये अनुपयोगी है, ठीक है, जो घर की बनावट है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। चलिए पैंतीस नंबर प्रश्न देखेंगे क्या है, प्रोटीन पदार्थों के संगठन में निम्नलिखित में से कौन सा अमीनो अम्ल नहीं है? तो लाइपेज क्या है आपका, अमीनो अम्ल नहीं है। अच्छा, इसमें ये भी ध्यान रखिएगा, नोट्स है ये, ठीक है, इसे नोट कर लीजिए आप लोग। एमिनो एसिड के कुछ यहाँ पर नाम दिए गए हैं, इसे याद रखिएगा आप, ठीक है। आवश्यक एमिनो एसिड कौन कौन से होते हैं? Valine, glycine, isoleucine, lysine, methionine, phenylalanine, ठीक है, ट्रिप्टोफैन व थ्रियोनिन। गैर आवश्यक अमीनो एसिड कौन कौन से हैं? हालांकि सभी अमीनो एसिड हैं, इस पॉइंट को याद रखिएगा, ठीक है। गैर अमीनो एसिड कौन कौन से है, आपके एग्जाम में पूछता है कि इनमें से कौन गैर अमीनो एसिड है, ठीक है, निगेटिव प्रश्न पूछा जाता है, तो याद रखेंगे एलेनिन, एस्पेरिन, एस्पार्टिक एसिड और ग्लूटामिन एसिड और सेरिन, ये क्या है, गैर आवश्यक अमीनो एसिड है। अच्छा, इसमें तीसरा क्या है, सशर्त अमीनो एसिड। आपके एग्जाम में पूछता है इनमें से कौन सशर्त अमीनो एसिड है, ठीक है, निगेटिव क्वेश्चन में पूछता है, तो याद रखिएगा अर्जिनिन, सिस्टीनिन, ठीक है, sorry cysteine, glutamine, glycine, proline और टायरोसिन, ये क्या है, सशर्त सशर्त अमीनो एसिड है, ठीक है। ये सभी अमीनो एसिड के नाम है, याद कर लीजिएगा, आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। प्रश्न नंबर थर्टी सिक्स, छत्तीस नंबर प्रश्न है, प्रोटीन में पाए जाने वाले एमिनो अम्ल की संख्या है, तो बाईस होता है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। चलिए आगे बढ़ते हैं आपका, आगे बढ़ते हैं, देखते हैं आपका अगला प्रश्न क्या है भैया। प्रश्न नंबर थर्टी सेवन है, सैंतीस नंबर, अल्प पोषण का कारण है। अल्प पोषण का कारण होता है नियमित तथा अत्यधिक भोजन मिलना, भोज्य पदार्थों में मिलावट, भोजन का अनुप-, अनुपयुक्त होना, ठीक है, उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न देखेंगे क्या है आपका थर्टी एट नंबर, चिकित्सा में आहार के महत्व को सबसे पहले विश्व परिदृश्य में लाने का काम किसने किया? तो यह किए थे आपके फ्लोरेंस नाइटिंगेल ने, ठीक है। वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये प्रश्न आएगा, याद रखिएगा इसे। चलिए उनतालीस नंबर प्रश्न देखेंगे आपका क्या है, इनमें से कौन सा पदार्थ मानव शरीर में ईंधन का काम करता है? तो साथियों जो कार्बोहाइड्रेट होता है यह मानव शरीर में ईंधन का काम करता है, यानी ऊर्जा देता है, ठीक है।
चलिए प्रश्न नंबर चालीस देखेंगे आपका क्या है, निम्न में से किससे प्रति ग्राम सर्वाधिक ऊर्जा प्राप्त होती है? तो प्रति ग्राम सर्वाधिक ऊर्जा जो होती है साथियों यह वसा से होती है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, हंड्रेड परसेंट ये प्रश्न आएगा, ठीक है। प्रति ग्राम सर्वाधिक ऊर्जा किससे प्राप्त होती है? वसा से। अच्छा, इसमें जो मैंने नोट्स लिखे हैं इसे मत मिस करिएगा, ये तो हंड्रेड परसेंट आएगा, ये याद रखिएगा। वसा प्रति ग्राम सबसे ज़्यादा ऊर्जा देती है, ठीक है। वसा में सभी खाद्य घटकों की सबसे ज़्यादा ऊर्जा सामग्री होती है। वसा प्रति ग्राम नौ किलो कैलोरी ऊर्जा देता है। आपके एग्जाम में पूछता है कि वसा कितने ग्राम प्रति किलो कैलोरी ऊर्जा देता है, तो नौ किलो कैलोरी ऊर्जा देता है प्रति ग्राम, ठीक है। यानी प्रति ग्राम मतलब एक ग्राम पर, ठीक है। देखिए वहीं कार्बोहाइड्रेट और जो प्रोटीन है वह एक ग्राम पर चार कैलोरी ऊर्जा देते हैं, ठीक है। इस पॉइंट को याद रखिएगा, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए ये आपका जो को करिकुलर कोर्स है उसमें भी ये प्रश्न आता है, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर 41 है, इकतालीस नंबर, मानव शरीर में विटामिन ए भंडारित होता है। तो मानव शरीर यानी मनुष्य के शरीर में जो विटामिन ए होता है यकृत में भंडारित होता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसमें मैं कुछ बता देता हूँ नोट्स के माध्यम से। देखिए मानव शरीर में विटामिन ए यकृत में भंडारित होता है। यकृत में विटामिन ए को रेटिनोइड बोलते हैं, ठीक है। रेटिनोइड के रूप में संग्रहित किया जाता है। आपके एग्जाम में पूछता है कि मानव शरीर में विटामिन ए भंडारित होता है, कहाँ होता है? यकृत में, ठीक है। यकृत में होने वाला, यकृत में भंडारित होने वाला विटामिन ए को किस नाम से जाना जाता है? तो रेटिनोइड के नाम से जाना जाता है, ठीक है। चलिए बयालीस नंबर प्रश्न आपका, निम्नलिखित में से किसे रक्षात्मक पदार्थ कहा जाता है? तो जो रक्षात्मक पदार्थ कहा जाता है साथियों, यह विटामिन को कहा जाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। चलिए प्रश्न नंबर फोर्टी थ्री देखेंगे आपका क्या है। प्रश्न नंबर फोर्टी थ्री है साथियों, निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन ए का प्रचुरतम स्रोत है? तो आम क्या है, मैंने शुरू में आपको बताया है, ठीक है। सबसे पहले क्या है, गाजर है, ठीक है। गाजर के बाद आम है आपका, उसके बाद पपीता है, ठीक है। इसी तरह से आपके एग्जाम में पूछेगा, तो याद रखिएगा सभी को। विटामिन ए का प्रचुरतम स्रोत क्या है, इसमें आम है, ठीक है, क्योंकि इसमें गाजर और पपीता आपका नहीं दिया है। प्रश्न नंबर फोर्टी फोर है, विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है? तो आप सभी लोग जानते हैं रतौंधी हो जाता है विटामिन ए की कमी से, ठीक है, यानी रात में दिखाई देता नहीं है, ठीक है, रात में दिखाई देना बंद हो जाता है।
पैंतालीस नंबर पर देखेंगे क्या है, निम्नलिखित विटामिनों में से कौन सा शरीर में भंडारित नहीं होता है, बताइए। तो साथियों विटामिन बी और सी ये क्या है, शरीर में भंडारित नहीं होता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। ऐसा क्यों है सर ये भंडारित नहीं होता? क्योंकि जो बी और सी विटामिन होता है ये जल में घुलनशील होता है, ठीक है, ये जल में घुलनशील होने के कारण यह शरीर से हमारे बाहर निकल जाता है, ठीक है, तो यह भंडारित नहीं हो पाता है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, बी और सी दोनों। प्रश्न नंबर 46 है आपका, निम्नलिखित विटामिनों में से किसमें कोबाल्ट होता है? तो विटामिन बी बारह में आपका कोबाल्ट होता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर 47 है, चिकित्सीय भोजन तैयार करने के संदर्भ में विशेषज्ञों को निम्नलिखित बातों पर ध्यान देना चाहिए। तो रोगी जो रोग हैं, ठीक है, रोगों की आर्थिक स्थिति पर, उसकी धार्मिक एवं सामाजिक स्थिति पर और आहार संबंधी के इतिहास पर, ठीक है, सभी पर ध्यान देना आवश्यक होता है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। प्रश्न नंबर 48 है आपका, आहारी चिकित्सा के सिद्धांत के अंतर्गत आते हैं, क्या आते हैं भैया? चिकित्सा को रोगी की आर्थिक स्थिति जानना, रोगी का इलाज करना, रोगी की मनोवैज्ञानिक स्थिति को जानना, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। चलिए प्रश्न नंबर 49 देखेंगे आपका क्या है, निम्नलिखित में से कौन से वर्ग कोमल आहार की श्रेणी में आते हैं? तो खिचड़ी, दलिया, आटे की उबली रोटी, ठीक है, आले की जो आटा होता है, आटे की उबली रोटी, गुद्देदार फल, चावल, चावल रोटी, सलाद, जैम, ये सब क्या है भैया? ये सब आपके कोमल आहार में आते हैं, ठीक है, कोमल आहार के अंतर्गत आते हैं, याद रखिएगा इसको, ठीक है। कोमल आहार के अंतर्गत कौन-कौन से आहार आते हैं आपको एग्जाम में पूछा जाएगा तो याद रखिएगा, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर 50 है आपका, निम्नलिखित में से किसका योगदान आहार चिकित्सा में सर्वाधिक है, बताइए। किसका योगदान सर्वाधिक, सॉरी, जो योगदान है आहार चिकित्सा में सर्वाधिक किसका है? डाइटिशियन का होता है, यानी जो सलाह देता है कि आपको किस तरह से क्या-क्या खाना चाहिए कितने टाइम पर, या फिर डॉक्टर का होता है, या फिर परिचायिका, यानी कि जिसकी वजह से आप जानते हैं कि आपको क्या खाना चाहिए वो आवश्यक होता है, या फिर गृह स्वामी यानी आपके परिवार का जो सदस्य होता है उसके द्वारा। तो इसमें आपका सी करेक्ट है आपका, ठीक है, परिचारिका, यानी जिसके माध्यम से आप जानते हैं कि आपको क्या खाना है, क्या नहीं खाना है, क्या सही है, क्या गलत है, ठीक है, ये आपका आहार चिकित्सा में सर्वाधिक योगदान देता है परिचारिका, ठीक है। उम्मीद है साथियों आपको क्लास अच्छा लगा होगा, जानकारी अच्छी लगी होगी। आपसे एक रिक्वेस्ट है और आपकी जिम्मेदारी है इस क्लास को शेयर करेंगे, इस तरह से शेयर बटन बना होगा, ठीक है। जितने भी आपके पास स्टूडेंट हैं ज़रूर शेयर करिएगा, मुझे बहुत उम्मीद है आपसे, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में पेपर टू में, ठीक है, नेक्स्ट क्लास में पेपर टू में मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।